Hi, I am Varsha from Just Tutors और आज हम पढ़ेंगे कुछ Divisibility Rules के बारे में। चलिए Divisibility Rules के बारे में पढ़ने से पहले हम कुछ वार्म अप क्वेश्चन ट्राई कर लेते हैं। इन क्वेश्चंस को ट्राई करने के लिए आप वीडियो पॉज कर सकते हैं और एंड में अपने आंसर्स ज़रूर मैच कीजिएगा। तो जैसे कि पहला क्वेश्चन कह रहा है फैक्टर्स ऑफ 24, वह हुए 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 एंड 24। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और हमारा अगला क्वेश्चन है write three multiples of eight. Multiples of eight हुए 8, 16 एंड 24। चलिए आगे चलते हैं और अब हम पढ़ेंगे Divisibility Rule के बारे में। तो पहला रूल हमें कह रहा है if a number is divisible by another number then it is divisible by each of its factor. यानी कि यदि कोई नंबर, मान लीजिए वह नंबर है 12, यदि वह नंबर किसी नंबर से डिविजिबल है, मान लीजिए यह नंबर 6 से डिविजिबल है, तो 12 उन सभी नंबरों से डिविजिबल होगा जो 6 के फैक्टर्स हैं। जैसे कि हम जानते हैं 6 के फैक्टर हैं 1, 2, 3 एंड 6। 1 से 12 डिविजिबल होगा, यह हम जानते हैं। 6 से डिविजिबिलिटी हम चेक कर चुके हैं कि 12 को हम 6 से भी डिविजिबल कर सकते हैं। बाकी दो फैक्टर रह गए 2 एंड 3। तो जैसा कि आप जानते हैं कि 2 गुना 6 होता है 12 और 3 गुना 4 होता है 12, तो यानी कि हम 12 को 2 और 3 से भी डिविजिबल कर सक डिविजिबल कर सकते हैं, यानी कि डिवाइड कर सकते हैं। तो 12 जो है वो 2 और 3 से भी डिविजिबल होगा और यही हमारा रूल हमें बताता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड है if a number is divisible by two coprime number then it is divisible by its product also. यानी कि यदि कोई नंबर दो को प्राइम नंबर जो कि आपस में को प्राइम है उनसे डिविजिबल है, तो यदि हम उन दो को प्राइम नंबर्स का प्रोडक्ट निकालेंगे तो उससे भी वह डिविजिबल होगा। यानी कि मान लीजिए कि कोई नंबर है 80, वह 4 और 5 दोनों से डिविजिबल है और 4 और 5 आपस में को प्राइम भी हैं, तो 4 गुना 5 होता है 20, यानी कि 80 20 से भी डिविजिबल होगा। इसी प्रकार से आप देख सकते हैं 60 जो कि 3 और 5 दोनों से डिविजिबल है और 3 और 5 आपस में को प्राइम है, तो 3 गुना 5 होता है 15, तो 60 15 से भी डिविजिबल होगा। अगला है if two given numbers are divisible by a number then their sum is also divisible by that number. यानी कि यदि कोई दो नंबर किसी एक नंबर से डिविजिबल हैं, जैसे कि 16 और 20 जो है वह 4 से डिविजिबल हैं, तो यदि हम 16 और 20 का सम करें जो कि होता है 36, वह भी 4 से डिविजिबल होगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम सीखेंगे if two given numbers are divisible by a number then the difference is also divisible by that number. यानी कि यदि कोई दो नंबर आपस में, माफ़ कीजिएगा, यदि कोई दो नंबर डिविजिबल हैं किसी एक नंबर से, जैसे कि 35 और 20 5 से डिविजिबल हैं, तो उनका डिफरेंस भी 5 से डिविजिबल होगा। चलिए चेक कर लेते हैं। 35 घटा 20 होता है 15, तो यह नंबर 5 से भी डिविजिबल, यानी कि 15 5 से भी डिविजिबल है। यस, यही हमारा रूल हमें सिखाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं जिनको ट्राई करने के लिए आप वीडियो पॉज कर सकते हैं और एंड में अपने उत्तर ज़रूर मैच कीजिएगा। दिए गए क्वेश्चंस के यहाँ कुछ आंसर्स हैं जिनको आप मैच कर सकते हैं। वीडियो के लिए, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। कुछ और वीडियोस के लिए आप जस्ट Tutors डॉट कॉम पर ज़रूर विजिट कीजिएगा। धन्यवाद।